नमस्ते। Juthai, kardom, kelum, chibai. आज मीडिया के ज़रिए हम हमारा NC Hills Autonomous Council जो है, उसका लीडर्स लोग को एक मैसेज पहुंचाना चाहता है on behalf of people of Dima Hasao. और ये बात हो गया the Constitution 125th Amendment Bill को लेके। जैसे आप लोग को मालूम है, हमारा जो Sixth Schedule Protection Committee, ये हम लोग ने गठन करने के बाद, बनाने के साथ साथ ही कुछ कुछ इश्यूज लेके हम लोग निकले थे। और उस इशू में एक बहुत important and one of the main हम लोग का जो इशू था, वो था Constitution 125th Amendment Bill. तो हम लोग का डिमांड था कि ये बिल बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इससे Sixth Schedule का अमेंडमेंट होने जा रहा है। और इसमें क्या क्या प्रोविजंस है, क्या अच्छा है, क्या ख़राब है, इसको रिव्यू करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि काउंसिल का जो जो सजेशंस था, जब ये बिल ड्राफ्ट हुआ था 2018-19 में, उस टाइम में मैक्सिमम जो काउंसिल्स का जो सजेशंस था, वो फाइनल बिल का जो ड्राफ्ट था उसमें नहीं लिया गया। ये बहुत दुख का बात था, क्योंकि जो लोग खुद स्टेक होल्डर्स है, जो काउंसिल चलाता है यहाँ का, और काउंसिल को छोड़ के भी जो स्टेक होल्डर है, जैसे कि गांव बूढ़ा, जो लोग इफेक्ट होगा उससे, यहाँ का बस्ती का आदमी लोग, और बोल सकता है पूरा Sixth Schedule में रहने वाला लोग, तो वो लोग को मिल के वो लोग का राय लेना बहुत ही ज़रूरी था। लेकिन वो process grass root level से नहीं हुआ। गुवाहाटी में एक मीटिंग कर दिया और Delhi में कुछ मीटिंग किया। तो इसीलिए हम लोग उसको जो गलती है उसको करेक्शन करने के लिए, ये प्रोसेस में एक ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए, इंक्लूसिविटी लाने के लिए बार बार हम लोग ने डिमांड किया कि ये बिल को अभी भी समय है इसको डिस्कस करने के लिए, चर्चा करने के लिए, रिव्यू करने के लिए। इसलिए हम लोग ने फर्स्ट स्टेप जो लिया, 30th मार्च को हम लोग ने अपना खुद काउंसिल को, North Cachar Hills Autonomous Council में जाके मेमोरेंडम सबमिट किया कि काउंसिल एक मीटिंग बुलाओ सब स्टेक होल्डर्स लेके, ताकि इसको हम लोग डिस्कस करने सकेगा। ऑर्गेनाइजेशन, स्टूडेंट यूनियन, गांव बूढ़ा, मुजारी, opposition political parties, सबको लेके। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 30th मार्च के बाद में हम लोग ने रुका, समय दिया, कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं आया काउंसिल के तरफ से। फिर उसके बाद में हम लोग बाउंड हो गए 27th मई को एक पब्लिक रैली करने के लिए, इसका अर्जेंसी दिखाने के लिए। तो माइबांग में पब्लिक रैली हुआ, हजार हजार लोग आया, 7-8 हजार लोग जमा हुआ।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके बाद में भी काउंसिल के तरफ से वन ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट बिल को लेके कुछ भी चर्चा नहीं हुआ। उसके बाद हम लोग ने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया जो डिमा हासाओ का हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है। एक हफ्ता का हम लोग ने हंगर स्ट्राइक किया। तो बारह जुलाई से हम लोग हंगर स्ट्राइक में बैठे हाफलोंग में, डीसी ऑफिस के बाहर में। उसके बाद में क्या हुआ, फोर्टीन जुलाई को नॉर्थ कचार हिल्स ऑटोनॉमस काउंसिल ने फाइनली एक मीटिंग बुलाया वन ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट बिल को लेके स्टेक होल्डर्स लोग को, उसमें गांव बूढ़ा, स्टूडेंट यूनियन, ऑर्गेनाइजेशंस लोग को बुलाया। अनफॉर्चुनेटली अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज को नहीं बुलाया, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और हमारा committee Sixth Schedule protection committee को नहीं बुलाया। लेकिन उसमें हम लोग का पर्सनल कुछ दुख नहीं है। हम लोग खुश हुआ कि इतना महीना बाद, मार्च के बाद फाइनली एक कदम तो लिया काउंसिल ने, जो इतना इम्पोर्टेंट मैटर है इसको चर्चा करने के लिए। तो उस मीटिंग के दौरान, उस मीटिंग में जो स्टेक होल्डर्स लोग को एक्सप्लेन किया गया, बहुत लोग को तो फर्स्ट टाइम ये बिल वो लोग का हाथ में आया, इसलिए कोई कोई लोग तो समझा भी नहीं, और वो लोग को दो दिन का टाइम दिया अपना सब ओपिनियन लेके काउंसिल को सबमिट करने के लिए। और काउंसिल ने बोला आप सबको ओपिनियंस लेके हम लोग हायर अथॉरिटीज़ के साथ जाएंगे थोड़ा दिन बाद। तो मीडिया के ज़रिए हम लोग को देखने को मिला वो फोर्टीन जुलाई का मीटिंग में स्टूडेंट यूनियन बोलिए, कोई कोई गांव बूढ़ा बोलिए, कोई कोई ऑर्गेनाइजेशन का लीडर्स बोलिए, अपना अपना राय रखा, ओपिनियन रखा कि ये चेंजेस होना चाहिए, ये चेंजेस होना चाहिए, ऐसा होने से काउंसिल का और भी पावर्स मिलेगा। तो बहुत अच्छा अच्छा सजेशंस भी आया। तो ये सजेशंस लोगों ने वर्बली भी और रिटन में भी दो दिन का समय काउंसिल ने भी दिया। उसका बाद में क्या हुआ, ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को न्यूज़ के ज़रिए हम लोग को मालूम हुआ कि दिल्ली में सिक्किम हाउस में अलग अलग दो दस हम लोग का काउंसिल है Sixth Schedule के अंदर में, वहाँ का लीडर्स और कोई कोई रिप्रेजेंटेटिव्स लोग जाके एक इनफॉर्मल मीटिंग किया। और ये informal meeting one twenty fifth constitution amendment bill को लेके मेन चर्चा हुआ। उसका बाद हम लोग ने मालूम हुआ फिर से मीडिया के ज़रिए नेक्स्ट दिन को ट्वेंटी सेकेंड जुलाई को अशोका होटल दिल्ली में फिर से एक मीटिंग हुआ। और तब में तो रिप्रेजेंटेटिव्स और थोड़ा कम हो गया अलग अलग काउंसिल्स का, और वहाँ में एक फॉर्मल मीटिंग हुआ जो वन ट्वेंटी फिफ्थ को लेके नेक्स्ट जो मीटिंग होने वाला है उसको लेके।
उसको बाद में हम लोग को फिर से न्यूज़ के ज़रिए मालूम हुआ 25 जुलाई को होम मिनिस्टर श्री अमित शाह जी के रेसिडेंस में काउंसिल का कुछ कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स और हमारा नया एमपी अमर सिंह टिसो जी, वो लोग गए होम मिनिस्टर के साथ में बात करने के लिए रिगार्डिंग 125th Amendment Bill. तो उसके बाद में, ये मीटिंग के बाद में फिर से मीडिया के ज़रिए हम लोग को क्या मालूम हुआ कि एक कमेटी गठन किया गया है, नया कमेटी, ए थ्री मैन कमेटी, और ये कमेटी को हेड करा है श्री नित्यानंद राय जी, जो अभी फ़िलहाल Minister of State for Home Affairs है। तो ये कमेटी को एक महीना टाइम दिया गया है, जितना स्टेक होल्डर्स है, जितना काउंसिल का जो सजेशंस है, ओपिनियंस है, उसको स्टडी करने के लिए। और ये स्टडी करने के बाद में आने वाला दिन में नेक्स्ट क्या स्टेप होगा मालूम होगा। ऐसे बोल के न्यूज़ के ज़रिए हम लोग को त्रिपुरा का महाराज जी श्री प्रद्योत देबबर्मा और श्री प्रमोद बोरो जी जो सीईएम है बीटीसी, बीटीआर के, और एक इंटरव्यू में जो सीईएम है हमारा खासी हिल्स ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के श्री सीएम जी, उसका ज़रिए हम लोग को ये न्यूज़ के थ्रू से ये सब इंफॉर्मेशन मिला। तो आज हम लोग को ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया है उसका मेन मुद्दा हो गया, हम लोग हमारा जो काउंसिल है नॉर्थ कचार हिल्स ऑटोनॉमस काउंसिल, उसका जो लीडर्स और रिप्रेजेंटेटिव्स जो और स्पेशली आवर सीईएम जो Delhi गए थे, फर्स्ट जो अनऑफिशियल मीटिंग में बैठे थे, वो लोग का तरफ से हम लोग अभी चाहते हैं कि एक पब्लिक कंसल्टेशन मीटिंग बुलाया जाए और काउंसिल के तरफ से जो जो सजेशंस गया है होम मिनिस्टर के हाथों, वो हमें रिटन में चाहिए, और ताकि ये होल प्रोसेस जो है ट्रांसपेरेंट हो, इंक्लूसिव हो। क्योंकि 14 जुलाई को जो मीटिंग बुलाया और लोगों ने अपना जो ओपिनियन दिया कागज़ में लिख के, ये क्या वहाँ तक पहुँचा ना ये कागज़ कहीं डस्टबिन में चला गया, क्योंकि ऐसा होता है पहले में। और होम मिनिस्टर के तरफ से और उसका मिनिस्ट्री के तरफ से क्या ओपिनियन था वो भी पब्लिक को मालूम होना चाहिए, because democracy is for the people, of the people, by the people. इसलिए ये एक ट्रांसपेरेंट प्रोसेस होना चाहिए। इससे जल्द, इससे, इसलिए जल्द से जल्द काउंसिल का जो रिप्रेजेंटेटिव्स है, लीडर्स है, वो लोग मेरे ख्याल से अभी वापस भी आ गया है Delhi से। तो इसलिए Delhi में हमारे तरफ से क्या सजेशंस गया उसको क्लियरली एक रिटन फॉर्मेट में एक पब्लिक कंसल्टेटिव मीटिंग में सब स्टेक होल्डर्स को फिर बुला के वो पेश करना चाहिए। ये हमारा डिमांड है और ये जल्द से जल्द होना चाहिए क्योंकि समय बहुत कम है।
अगर हम लोग को मालूम हुआ यहाँ का स्टेक होल्डर्स को कि यहाँ से जो हम लोग ने सजेशंस दिया वहाँ से इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया, तो फिर हम लोग बैठ के एक चर्चा कर सकते हैं कि अपना केस को कैसे पुश करेंगे to the three man committee. अभी ये जो थ्री मैन कमेटी बैठा है, ये हमारा बात को सुनने के लिए बनाया गया है अंडर श्री नित्यानंद राय जी। इसलिए जल्द से जल्द काउंसिल एक मीटिंग बुलाइए। ये Sixth Schedule Protection Committee की तरफ से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ये मैसेज हम लोग को पहुंचाता, हम लोग पहुंचाना चाहता है। अगर within a couple of days, थोड़ा दिन, दिनों के अंदर ही अगर कुछ भी काउंसिल से रिस्पॉन्ड नहीं आता है, तो हम लोग भी खुद जो जो कमेटी मेंबर्स है और अलग-अलग लीडर्स है, वो लोग के साथ हम लोग खुद जाके अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू और वहाँ क्या मेमोरेंडम सबमिट हुआ उसको जानने की कोशिश करेंगे। क्योंकि मीडिया के ज़रिए हम लोग ने देखा है कि एक मेमोरेंडम को भी दिखाया गया था, वहाँ में हिंदी में लिखा था, लेकिन वहाँ क्या लिखा है पब्लिक को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसलिए हम, मैं फिर से एक फाइनल बार आप लोग को सबको बोलता हूँ, स्टेक होल्डर्स लोग को, कि आप लोग का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोग को जानकारी लेना है। आप लोग ने जो दिया है, स्टूडेंट यूनियन, हम लोग का एपेक्स बॉडी, गांव बूढ़ा, आप लोग ने जो जो अपना ओपिनियंस दिया है, वो ओपिनियंस का क्या रिस्पॉन्स आया, वो आप लोग भी काउंसिल से मांगिए। हम लोग आपका बिहाफ में मांग रहा है और हम आशा करते हैं कि इस बीच में ही एक मीटिंग काउंसिल वाले कॉल करेंगे और सबको बुला के एक डिस्कशन करेंगे और रिपोर्ट देंगे कि Delhi का जो सीरीज ऑफ मीटिंग्स हुआ, तीन-तीन मीटिंग हुआ, उसका फाइनल एक रिपोर्ट किया है और इसको लेके हम लोग आगे एक साथ बढ़ सकेंगे। Thank you. Juthai, kalum, chibai, kardom.